The V I P T V.
सच आपके सामने।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, शिखर धवन के चोटिल होने के बाद से ही social media पर चर्चा चल निकली है कि रिषभ पंत उनकी जगह ले सकते हैं और इधर माहौल गर्म हुआ तो बीसीसीआई ने भी पंत को इंग्लैंड बुला लिया। लेकिन अब खबर आई है कि पंत पर इंग्लैंड ड्रेसिंग रूम में एंट्री करने पर बैन लगा दिया गया है। दरअसल पंत को टीम इंडिया में शामिल करने पर दो धड़े बने हुए हैं। एक वर्ग चाहता है कि पंत को टीम में जगह दी जाए, तो वहीं दूसरा वर्ग चाहता है कि टीम में पहले से ही प्लेयर हैं जो धवन की जगह ले सकते हैं, तो पंत को क्यों शामिल करें। बताया जा रहा है कि पंत पाकिस्तान के साथ सोलह जून को होने वाले हाई वोल्टेज मुकाबले से पहले मैनचेस्टर में टीम से जुड़ेंगे। इंग्लैंड दौरे पर आई आईसीसी के एक अधिकारी का कहना है कि टीम प्रबंधन के आग्रह पर रिषभ पंत को कवर के तौर पर भारत से बुलाया गया है। बीसीसीआई के सूत्र बताते हैं कि क्योंकि धवन विश्व कप से बाहर नहीं हुए हैं, ऐसे में उनकी जगह किसी को नहीं लिया जा सकता और पंत को केवल विकल्प के तौर पर रखा गया है, लेकिन वह टीम के साथ नहीं चल सकेंगे। वह वैकल्पिक खिलाड़ी खलील अहमद के साथ अलग से यात्रा करेंगे, क्योंकि आईसीसी ने भ्रष्टाचार रोधी नियमों के अनुसार सिर्फ चुने हुए खिलाड़ी ही टीम के साथ यात्रा कर सकते हैं और ड्रेसिंग रूम में जा सकते हैं। दोस्तों, विरोध के बाद अब ऐसा लग रहा है कि पंत पाकिस्तान के साथ सोलह जून को होने वाले हाई वोल्टेज मुकाबले में नहीं खेलेंगे और उनकी जगह दिनेश कार्तिक को मौका दिया जाएगा। हालांकि इस मैच में बारिश के आसार हैं और ऐसा लग रहा है कि मैच पूरे पचास ओवर का नहीं होगा, कुछ ओवर की कटौती करके मैच खेला जाएगा। तो दोस्तों, आप हमें लाइक और कमेंट करके बताएं, पाकिस्तान के साथ होने वाले मुकाबले में दिनेश कार्तिक सही रहेंगे या रिषभ पंत। आप अपना जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।